अमेरिका ने अपने एक फैसले से चीन को चिंता में डाल दिया है। दरअसल अमेरिकी विदेश विभाग ने Taiwan को 1.42 अरब डॉलर के हथियार बेचने को मंजूरी दे दी। donald trump के राष्ट्रपति बनने के बाद से इस आत्मशासी देश के साथ यह अपनी तरह का पहला सौदा है, क्योंकि अमेरिका अभी तक चीन के साथ one China policy अपनाता रहा है, जिसके अंतर्गत अमेरिका चीन को एक राष्ट्र मानता है जिसमें Taiwan अलग देश नहीं है। हथियारों की बिक्री से चीन पूरी तरह नाराज हो सकता है, क्योंकि चीन Taiwan को अपना ही हिस्सा मानता आया है। दरअसल यह फैसला अमेरिका ने उस समय लिया जब अमेरिका लगातार चीन से उत्तर कोरिया पर परमाणु हथियार प्रतिबंध लगाने के प्रयासों पर रोक लगाने के लिए कहता आया है, इसलिए यह सौदा एक ऐसे नाजुक समय पर हुआ है जिससे वाशिंगटन और बीजिंग के संबंध प्रभावित हो सकते हैं। एक अमेरिकी अधिकारी ने नाम उजागर नहीं करने की शर्त पर बताया कि पूर्व चेतावनी रडार समेत Taiwan को बेचे जाने वाले हथियारों में 7 प्रकार के हथियार हैं, जिसमें रेडिएशन रोधी मिसाइल, टारपीडो और SM-2 missile के कलपुर्जे आदि शामिल हैं। गौरतलब है कि अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप उत्तर कोरिया पर लगाम कसने में चीन से मदद की मांग करते रहे हैं।